Hey guys, welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। आज का मेरा टॉपिक rose flower plant पे है। उससे पहले ये देखिए, जो मेरे गेंदा प्लांट की मैंने इस तरीके से कटिंग लगा के और इस बॉटल में लगाया था, उसकी अपडेट दे देती हूँ। ये देखिए धीरे धीरे ऊपर की साइड पे खड़ा हो रहा है और ऐसे ही फ्लावरिंग करेगा। इसमें 3 ब्रांच है, ये देखिए इस तरीके से। और ये वाला जो लैला मजनू का फ्लावर प्लांट है, सॉरी प्लांट है, उस पर ये वाला छोटे छोटे जो दिखता है ये शायद इसका फूल होता है, पर इसका कुछ मुझे समझ में नहीं आता है क्योंकि ना ही इसके फूलों का कोई आकार होता है ना कुछ ना कुछ। इसी बारिश के टाइम में ये इस तरीके से इसमें निकलता है। तो गाइस ये देखिए मेरा गुलाब का पौधा है। तो गुलाब का जो पौधा है उसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। फूल खिलने के बाद मुरझा जा रहे हैं। देखिए बहुत सारे फूल मुरझाए हुए हैं और हमने इसको हटाया नहीं है क्योंकि इस पे मुझे वीडियो बनाना था और आपके साथ कुछ जानकारी शेयर करनी थी कि अगर हैवी फ्लावरिंग के बाद भी आप चाहते हैं कि आपका प्लांट दोबारा से हैवी फ्लावरिंग करे तो उसके लिए आप अपने पौधे को किस तरीके से तैयार करें। देखिए इतनी छोटी सी ब्रांच है और इसमें कलियां आ रही हैं। और मिट्टी की भी दशा आपको दिखा देते हैं कि मिट्टी देखिए थोड़ी थोड़ी मॉस लग गई है और खरपतवार भी उग गए हैं। तो बारिश के टाइम में हफ्ते हफ्ते में खरपतवार उग जाते हैं, तो इनकी गुड़ाई करना और खरपतवार को निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये देखिए कितने सुंदर सुंदर से फूल खिले हैं। मौसम में हीट होती है इन दिनों में, बारिश के बाद जब मौसम साफ होता है तो काफ़ी उमस वगैरह होती है, तो जो फूल होते हैं वो जल्दी मुरझा जाते हैं। तो ये जो मुरझाए फूल हैं उन्हें हमें कहाँ से कट करना चाहिए और इन मुरझाए हुए फूलों को किस तरीके से रीयूज़ कर सकते हैं हम अपने गार्डन में, ये सारी बातें इस video में आपको जानने को मिलेंगी। तो गाइस सबसे पहले जो फ्लावर आके देखिए, जैसे कि यहाँ से फ्लावर आया था मैंने तोड़ लिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फिर से कली आ रही है, लेकिन ये ब्रांच आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा पतली है। तो मोटी और हेल्दी ब्रांच के लिए हमें चाहिए कि जब भी फ्लावर हमारे मुरझा जाएं, जो मुरझाए हुए फूल हैं उनकी 3 से 4 पत्तियां नीचे तक हमको हटा देनी है। उसके बाद जो ब्रांच आएंगी वो काफी मोटी होंगी। ये देखिए कैंची ऐसे ही हमने फेंक दी थी तो इसमें जंग लग गया है। इसे बारिश के टाइम में इस तरीके से जो टूल वगैरह होते हैं उसको फेंक देने से ना उसे जंग लग जाता है। और आज हमने देखा कि हमारे ये काम में आने वाला है। और इस तरीके से देखिए इसको फेंकना नहीं है, इसको जहाँ पे फर्टिलाइजर बनाती हूँ वहाँ पे रखूंगी। तो सबसे पहले इन सभी ब्रांच को मैं कट कर लेती हूँ। देखिए कितने सारे मुरझाए हुए फूल हैं, तो इनको कट कर लेती हूँ। उसके बाद बताती हूँ कि आगे हमको क्या करना है। ये देखिए ये देखिए यहाँ से कट किया था तो ये देखिए काफ़ी हेल्दी सी ब्रांच निकल रही है। तो जब भी फूल मुरझा जाए तो उसकी 3 से 4 पत्तियां नीचे तक हमें कट करना होता है। तो ये तो अभी फ्रेश फूल है, इसको नहीं कट करेंगे, बाकी जितने मुरझाए फूल हैं कट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने फूल को कट करके एक जगह कलेक्ट कर लिया है, फेंका नहीं है। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ऊपर फूल है, तो देखिए 1 2 3 और ये 4, उसके बाद ये मैंने कट किया है 4-4 पत्ते। और उसके बाद जो ब्रांच आएगी वो काफ़ी मोटी हेल्दी अच्छी होगी। तो इतने सारे देखिए फ्लावरिंग हुई थी, हैवी फ्लावरिंग आप इसे कह सकते हो। अब दूसरे पड़ाव पे हम आ जाते हैं। अब हमें करना होगा गुलाब को, अब हमें गुलाब की मिट्टी की गुड़ाई करनी होगी। तो देख सकते हो आप कि इसमें घास उग गए हैं बारिश के टाइम में, इस तरीके से उगी जाते हैं। ये बिंका के प्लांट है, तो बिंका के जहाँ भी सीड गिर जाते हैं वहाँ वो जर्मिनेट हो जाते हैं। प्लांट जो होते हैं उनकी जो रूट होती है वो जितनी अच्छी भुरभुरी मिट्टी पाएगी उतने अच्छे से डेवलप होगी, और प्लांट नीचे से जितना अच्छे से बढ़ता है उतना ही ऊपर से वो अच्छे से बढ़ेगा। अगर नीचे से उसकी रूट अच्छे से फैल नहीं पाएगी तो ऊपर से अच्छा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इस बारिश के टाइम में हफ्ते हफ्ते में ज़रूर से मिट्टी की गुड़ाई करें, फर्टिलाइज़र दें। बहुत बार होता ये है कि हम लोग मिट्टी की गुड़ाई नहीं करते हैं, बाकी उसको फर्टिलाइज़र वगैरह सब कुछ अच्छा देते हैं, लेकिन उसका रिजल्ट हमको नहीं मिलता है, क्योंकि मिट्टी हमारी जो है वो हार्ड बन चुकी है, सॉफ्ट नहीं है। मिट्टी जितनी भुरभुरी, जितनी सॉफ्ट अच्छी होगी उतने अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से देखिए बारिश परसों हुई थी हमारे यहाँ, उसके बाद 2 दिन बारिश नहीं हुई और इसमें बारिश का ही पानी है, मैंने अभी तक इसमें पानी नहीं दिया है। तो उसके बाद भी मिट्टी देखिए नमीदार है और अभी इसको हमने गुड़ाई कर दी। गैस गुड़ाई करने के बाद भी एक काम होता है, गुड़ाई करने के बाद जब मिट्टी में धूप लग जाए शाम के टाइम, हमारे पास टाइम होता है तो मैं टेरेस पे आती हूँ और क्या करती हूँ कि ये जो मिट्टी होती है नमीदार और जिसकी कि मैंने गुड़ाई की होती है उसको हाथों से इस तरीके से मसल देती हूँ। तो उससे क्या होता है ना कि मिट्टी बहुत ज़्यादा नरम सॉफ्ट अच्छी सी बन जाती है। तो ये प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये मेथड, ये तरीका खेतों में भी अपनाया जाता है। जब आलू वगैरह की बुआई होती है तो मिट्टी की गुड़ाई करने के बाद मिट्टी को छोड़ दिया जाता है और शाम के टाइम उसे पैर से, क्योंकि एरिया बहुत ज़्यादा होता है तो पैर से उसके बड़े बड़े जो मिट्टी के ढेले होते हैं उसको फोड़ दिया जाता है। तो उसके बाद आलू पे मेड़ चढ़ाई जाती है। तो ये सारे काम हमने देखे हैं और हमें लगता है कि वो प्लांट पे भी अप्लाई करना चाहिए, रिजल्ट अच्छा आता है। तो ये देखिए इस तरीके से, देखिए इतना बड़ा बड़ा ऐसे ढेला सा बन जाता है। तो शाम के टाइम में जब मेरे पास टाइम होता है तो मैं टेरेस पे आती हूँ और इसके हाथों से इसको फोड़ देती हूँ। उसके बाद मुझे जो भी फर्टिलाइज़र वगैरह अप्लाई करना होता है उसके बाद अप्लाई करती हूँ और तब आता है इसका बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट। एंड गाइस, ये वाला जो मेरा गुलाब का पौधा है ये रिपोर्टिंग की इसको ज़रूरत है क्योंकि इसकी रूट सरफेस एरिया तक आ चुकी है। तो इस तरीके से कर देने से क्या होता है, जो छोटे छोटे खरपतवार होते हैं ना गुड़ाई के साथ, उसकी जड़ें कट जाती हैं और वो मर जाते हैं। और ये वाला देखिए, ये अभी इसकी जो रूट है वो सरफेस एरिया तक नहीं है और इसमें भी घास उग चुकी है। तो इस तरीके से कर देंगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। इसके बाद अब इसको मैं सूखने दूंगी और शाम को मैं फर्टिलाइज़र इसमें डालूंगी। तो देखिए सारे जो भी पुराने फ्लावर थे मैंने कट कर दिए और नए नए देखिए ब्रांच आ रहे हैं। और ये देखिए ये भी एक दो दिन में खिल जाएगा। ये देखिए इस तरीके के रिजल्ट को अगर आप ऐसा रिजल्ट आप भी चाहते हैं तो आप ज़रूर से अपने प्लांट को इस तरीके से प्रून करें, इस तरीके से उसकी गुड़ाई करें। गुड़ाई करने के बाद आपके पास टाइम है तो मिट्टी को हाथों से मसल के फोड़ दें। उसके बाद उसमें फर्टिलाइज़र डालें। ऐसे मिट्टी जो हार्ड बनी हुई है उसके बाद अगर आप उसमें फर्टिलाइज़र डालेंगे तो आपको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। एंड कुछ ऐसी ब्रांच देखिए, जैसे ये वाली ब्रांच है, इस पर फ्लावरिंग हुई थी, उसको आप कट कर दें, क्योंकि ऐसी ब्रांच ना ही फ्लावरिंग करती हैं लेकिन हाँ प्लांट से एनर्जी को खींचती रहती हैं। इस तरीके की ब्रांच तो ये अच्छा होता है क्योंकि ये फूल नहीं देते हैं, सिर्फ प्लांट पे लगे हुए खाद वगैरह से एनर्जी लेते रहते हैं। तो ये हो गया मेरा प्रूनिंग और मिट्टी की गुड़ाई। एंड गाइस, अगर आपको लगता हो कि नहीं मेरे प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, गमले में लगी हुई खासकर प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, तो आप क्या करें कि जो चौक होता है या फिर बुझा हुआ चूना, उसको आप मिट्टी में डालना चालू कर दें, क्योंकि बारिश में वैसे भी गुलाब को एसिडिक चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ आप अपने प्लांट में वही दो चीज़ अप्लाई करिए, दो में से एक चीज़, या बुझा चूना या फिर चौक। तो उससे क्या होता है, उसमें कैल्शियम पोटेशियम बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर फिर भी आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है, अच्छे से ग्रोथ नहीं करता है, तो आप रिपोर्टिंग कर सकते हैं और प्लांट को केले का खाद दीजिए। कैसा भी आपका प्लांट है, अगर वो फ्लावरिंग नहीं कर रहा है तो केला का जो छिलका होता है उससे बना हुआ खाद बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। मैंने खुद भी अप्लाई किया है। मेरे बहुत सारे फ्लावर प्लांट नर्सरी से आने के बाद एक एक साल तक फ्लावरिंग नहीं किए हैं, लेकिन जब मैंने बनाना पिल फर्टिलाइज़र यूज किया तो मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला। तो इस video में मैंने रोज़ फ्लावर प्लांट से जुड़ी बहुत सारी जानकारी दी है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Bye, have a nice day.